Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं और हर एक पेज से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है UPSC PRELIMS के लिए और MAINS के लिए उसको डिटेल में जानते हैं। हम हमेशा पॉलिटिकल और क्रिमिनल न्यूज़ को स्किप करते हैं क्योंकि वो UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट नहीं रहती है। मंडे, आज है मंडे, मंडे टू फ्राइडे एक आंसर राइटिंग दी जाएगी। आज के कुछ EDITORIAL के बेसिस पे या आज के कुछ न्यूज़ के बेसिस पे एक हम आंसर राइटिंग करेंगे। बट सबसे पहला सेक्शन क्या रहता है, हमारे जितने भी हम हर एक पेज में हाईलाइटेड न्यूज़ रहती है उनसे रिलेटेड जो हम आउटपुट निकालते हैं वो सबसे पहला हमारा सेक्शन रहता है। तो सबसे पहले हम नोट्स जान लेते हैं जो हमारे आज के नोट्स हैं, जो आज के न्यूज़पेपर के हमने नोट्स एक्सट्रैक्ट किए हैं। तो नाउ सबसे पहले 13 december के हिंदू के नोट्स जान लीजिए। सबसे पहला जो नोट्स है हमारा कोऑपरेटिव बैंक। अब आप लोगों को economics, बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर हमको तो टफ लगती है economics, तो आपको कहीं ना कहीं सबसे पहले अपना स्टैटिक जो है बूस्ट करना पड़ेगा। तो मैं कोऑपरेटिव बैंक, कॉमर्शियल बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक की प्रीवियस history बताऊंगा UPSC PRELIMS के लिए। इसमें कोई MAINS का टॉपिक नहीं रहेगा। तो कोऑपरेटिव बैंक कैसे अलग होते हैं कॉमर्शियल बैंक से, कॉमर्शियल बैंक क्या होते हैं इसको हम देखेंगे। उसके बाद एक अर्बन कोऑपरेटिव बैंक और कॉमर्शियल बैंक में क्या डिफरेंस है इसको हम जानेंगे, और क्या-क्या आरबीआई के रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट, अभी हाल ही में क्या हुआ, Shivalik merchant mercantile cooperative bank limited को कन्वर्ट किया स्मॉल फाइनेंस बैंक में। अब ये पहली बार हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है इसको भी हम देखेंगे, ठीक है। सेकंड जो हमारी न्यूज़ आती है आज है काशी विश्वनाथ कॉरिडोर। आज हालांकि 2019 में ही इसकी फाउंडेशन डाल दी गई थी, स्टोन फाउंडेशन जिसे कहते हैं, बट काशी विश्वनाथ कॉरिडोर क्या है इसको हम डिस्कस कर लेंगे, राइट। उसके बाद सेडिशन लॉ, आर्टिकल 124 ए माना जाता है, ये अंग्रेजों के ज़माने का लॉ है। महात्मा गांधी और बाल गंगाधर तिलक को इस, अ, चार्ज के बेसिस पर अंदर किया था और अभी भी ये प्रिवेलेंट है। तो हमारे खुद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहते हैं सेडिशन लॉ को हटाना चाहिए। ये क्या है इसको डिस्कस करेंगे, प्रीवियस history को डिटेल में जान लेंगे। टिग्रे क्राइसिस इथोपिया में, इथोपिया के बारे में बात करूँ तो हर जगह एक अलग-अलग क्राइसिस चलता है। तो यहाँ टिग्रे क्राइसिस, टिग्रे कौन सी कम्युनिटी है इसको जान लेंगे। और एट द एंड सबसे इम्पोर्टेंट इंडिया और श्रीलंका के रिलेशन, जिसमें बात करेंगे हम थर्टींथ अमेंडमेंट। अब ये भारत का थर्टींथ अमेंडमेंट एक्ट नहीं है, ये है पूरे इंटरनेशनल रिलेशन, बायलैटरल रिलेशन, ये न्यूज़ के नोट्स हैं, ठीक है, 2021-2022 PRELIMS के लिए हैं, ठीक है। But without moving further Telegram application download कर सकते हैं और सर्च बॉक्स में टाइप करना है pr publication बिना स्पेस दिए। और जो अभी हमने नोट शो किए, अगर वो चाहते हैं एक साल तक न्यूज़पेपर में ऐसे क्वालिटी कंटेंट आपको नोट्स मिलते हैं, date wise current notes, daily answer writing, six to twelfth notes, और एक साल में हमारे कुछ 2000 से ज़्यादा पेड यूज़र जुड़े हैं, तो सिर्फ 499 रुपीज़ आपको Google pay phone पे करना है और उसी की स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर फ़ोन पे व्हाट्सएप में screenshot भेजनी है, हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, जहां पर सभी मटेरियल आप एक्सेस कर पाएंगे। तीनों मटेरियल एक साथ एक्सेस करने हैं, जिसमें ईयरली टेस्ट सीरीज और वीडियो कोर्स है सी सेट का, तो वो ट्रिपल नाइन में आप एक्सेस कर पाएंगे, राइट। साथ ही साथ गारंटेड 60 बैच की कुछ 57 जो सीट हैं वो फिल हो चुकी हैं, सिर्फ 3 सीट बची हैं, जो कि UPSC, अ, प्री और MAINS के लिए कंप्लीट पैकेज है, वीडियो प्लस नोट्स का, प्लस उसमें तेरह मंथ का करंट अफेयर भी होगा, जिसको हम पर्टिकुलरली फॉरम I S magazine से करा रहे हैं, जो PRELIMS स्पेसिफिक है। और पिछली बार हमारे सिलेक्शन हुए थे 88 में से 17। अब हम पूरे UPSC को फोकस कर रहे हैं सिर्फ 60 ही बच्चों में, तो ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके प्राइस है 2499, हम इसको कम करके 2099 प्राइस में भी आपको अवेल करवा सकते हैं। Thank you. Now सबसे पहली बात करते हैं RBI and PM signal reform in troubled urban cooperative bank. Reserve Bank of India और प्रधानमंत्री जी कहते हैं कहीं ना कहीं रिफॉर्म लाने की ज़रूरत है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों चेक किया जा रहा है? देखो, इससे पहले भी अगर मैं दूसरे पैरामीटर में देखूं, जैसे अभी CDS, chief of defence staff और बड़े-बड़े जो आर्मी के टॉप ऑफिशियल है, क्रैश में वो मारे गए थे। अब इसके जब वैक्यूम क्रिएट हो जाता है ना, तब एक रिफॉर्म लाने की ज़रूरत होती है। अभी आर्मी में तो बहुत ज़्यादा रिफॉर्म लाने की ज़रूरत रहेगी। अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं शक्तिकांता दास, उन्होंने इंडिकेट किया that the banking regulator will ring in sweeping regulatory changes to reform urban cooperative bank में कुछ ना कुछ चेंजेस चाहिए। अब जैसे बहुत बार क्या होता है, urban cooperative bank high interest देती है, बट उसमें हाई रिस्क भी रहता है। अब बहुत सारे जो इकोनॉमी, अ, बैकग्राउंड नहीं है, जो फ्रेशर हैं, वो समझ रहे होंगे सर ये क्या बात कर रहे हैं आप। बहुत सिंपल सी बात बताता हूँ। देखो, government decision to raise the insured limit for bank deposit to 5 lakh from 1 lakh with 90 day time limit to pay out deposit as landmark development. दूसरा, just because a bank is offering, ये वही चीज़ है, बट ये चीज़ें आप तब समझोगे, ये चीज़ें आप तब समझोगे जब हम कॉमर्शियल कोऑपरेटिव बैंक के बारे में जान लेंगे। बट अभी यहाँ पर ये जान लो, बहुत सारे जो मिडिल क्लास लोग हैं, जब वो कोऑपरेटिव बैंक में अपना पैसा जमा करते हैं तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट बढ़ जाता है, ठीक है। हाई इंटरेस्ट देने के चक्कर में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को लॉस हो जाता है, उसके चक्कर में वो जिन लोगों ने पैसे डिपॉजिट किए हैं उनको जल्दी नहीं मिल पा रहे हैं। देखो यहाँ पर क्या है, 1300 crore to over 1 lakh depositors whose fund were stuck in the distressed bank for years. सोचो। उसके साथ साथ, अ, गवर्नर जी ने ये भी बोला, we have come out with the new governance guidelines for the commercial bank and we have constituted a committee for bringing about reforms in urban cooperative bank. अभी एग्जैक्ट नहीं पता है कि क्या, अ, जो है रिफॉर्म लाने हैं, बट ये बोल रहे हैं कि हमने एक कमेटी बनाई है जो कमर्शियल बैंक और अर्बन कोऑपरेटिव सेक्टर में रिफॉर्म लाएंगी। पर सबसे मेजर इशू ये क्यों इतना ज़्यादा कंसर्न कर रहे हैं, क्योंकि यार बैंक किस लिए बनाए हैं हमारे लिए। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, अगर मेरा पैसा यहाँ पर अटक जाए किसी भी बैंक में तो यार मुझे कितना गुस्सा आएगा पर्सनली, अपने में लेके देखो। तो ये चीज़ पीएम मोदी और आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास के पास गई, जहाँ पर बहुत सारे जो रुपए हैं बहुत सारे डिपॉजिटर के फंसे पड़े हैं। क्यों? क्योंकि यार कोऑपरेटिव बैंक के बाद खुद पैसा नहीं है उनके पास भी, नॉन परफॉर्मिंग एसेट है, मतलब उन्होंने लोन में दे दिया किसी चीज़ को और वो पैसा वापस नहीं आ रहा है किसी एक कंपनी से, किसी एक बिजनेसमैन से, राइट। बट क्वेश्चन ये आता है कि ठीक है रिफॉर्म चाहिए, रिफॉर्म तो हम देखेंगे, बट क्या इस चीज़ के अभी आपको नोट्स बनाने हैं, पूरे न्यूज़ नोट्स जो मैंने दिए हैं? नहीं, आपने न्यूज़ जान ली है क्यों ये पंगे कर रहे हैं, लोगों के पैसे फंसे हैं, तो ये न्यूज़ काफ़ी है आपकी। बट आपकी जो आउटपुट नोट्स है वो हमने ऑलरेडी रिलीज कर दी है, तो आप उसको ध्यान दो ज़्यादा। तो यहाँ पर देखिए बहुत शानदार सा चीज़ है, कोऑपरेटिव बैंक तेरह december the Hindu notes हैं। Cooperative banks and commercial bank and small finance bank previous history for UPSC prelims 2022, ये टॉपिक आएगा जनरल स्टडीज पेपर थ्री economics में। Cooperative banks which are distinct from commercial bank, दोनों अलग हैं। Generally we are members from a community group together to extend loans to each other at favourable terms. Cooperative banks और कुछ नहीं है, बल्कि जैसे मैंने कहा सौ महिलाएं हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी आप सबको पता ना है कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या होती हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी कुछ इसी तरह होती हैं, ये हमारी फंडामेंटल राइट भी हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाना आर्टिकल 19 के अंदर फंडामेंटल राइट हमारा मौलिक अधिकार है, डीपीएसपी के अंदर ये हमारा मौलिक अधिकार है कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाना। फिर उसमें कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंदर उसको रजिस्टर करना पड़ता है कोऑपरेटिव एक्ट के अंदर। और यहाँ पर क्या है, आ, अब जो ये कोऑपरेटिव बैंक बन गया, सपोज ये सौ महिलाएँ एक एक हज़ार रुपये पर मंथ दे रही हैं, कुछ टाइम बाद एक महिला को लोन चाहिए होगा तो ये पैसे से इसी को लोन मिल जाएगा। तो जनरली यही पूरा कॉन्सेप्ट है, we are members from a community group together to extend loans to each other at favourable terms. Cooperative banks are broadly classified into urban and rural cooperative bank based on their region of operation. वो बैंक कहाँ पर चल रहा है, शहरी क्षेत्र में चल रहा है, ग्रामीण क्षेत्र में चल रहा है, उसे कोऑपरेटिव बैंक कहेंगे। मैं कहूँगा बहुत सिंपल है, कोऑपरेटिव बैंक बहुत सिंपल है। देखो कैसे, आपके एरिया में पंद्रह लोग हैं सपोज, उन पंद्रह लोगों ने डिसाइड किया कि वो एक जो है पैसा इकट्ठा करना चाहते हैं, सबने एक एक हज़ार रुपये सबमिट करे और अपने को लीगल तरह से रजिस्टर भी करवा लिया। कितने इकट्ठा हो गए, सपोज पंद्रह लाख इकट्ठा हो गए, अगर ये करो हज़ार लोग थे तो पंद्रह लाख इकट्ठा हो गए। अब ऐसे हर महीने जमा होते हो जाएंगे। अब एक बंदा कहेगा मुझे लोन चाहिए, तो ये कहेंगे ठीक है आप हमसे ही ले लो, एक बंदा इसी का जिसने सबमिट किए हैं, तो इसको पाँच लाख रुपए मिल जाएंगे और उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। हालांकि जैसा मैंने बोला इसको लीगल तरीके से जो है रजिस्टर करवाया जाता है, तो यहाँ पर वोटिंग की जाती है चेयरमैन की। ऐसा नहीं होता कि अपनी मनमानी करो, जो तगड़ा बंदा है समाज में वही नहीं, ऐसा नहीं। यहाँ पर कोऑपरेटिव बैंक्स में पूरी वोटिंग होती है चेयरमैन के लिए, एमडी के लिए, राइट। अब कॉमर्शियल बैंक, a commercial bank is a financial institution which perform the function of accepting deposit from the general public and giving loans with the aim of earning profit. यहाँ पर तो क्या कर रहे हैं लोग कोऑपरेटिव बैंक्स में, जो मेंबर हैं उस बैंक के मेंबर हैं वही लोग हर मंथ डिपॉजिट कर रहे हैं और जिसको भी चाहिए होगा वो यहाँ से ले जाएगा। बट कमर्शियल बैंक क्या होगा, लोग जनरल पब्लिक डिपॉजिट करती है, कमर्शियल बैंक लोन देता है लोगों को, ताकि उसका मेन एम होता है प्रॉफिट कमाना। बट कोऑपरेटिव बैंक का एम कभी भी प्रॉफिट कमाना नहीं होता, उसका एम होता है उसके मेंबर्स को हर एक कंडीशन में जो पैसे की मॉनेटरी जो कमी है वो खलेना। वैसे ही कमर्शियल बैंक क्या होता है, जनरली इसको प्रॉफिट कमाने का होता है, तो वो डिपॉजिट भी जमा करता है, लोन भी देता है। तो आरबीआई है specify certain regulatory trigger point for initiation of certain structure and discretionary action with respect to bank hitting such trigger point. तो आरबीआई इनको रेगुलेट भी करता है, ठीक है। जैसे बहुत सारे प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन लेता है आरबीआई। अगर कोई जो बैंक नहीं मान रहा है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो नहीं कर रहा, तो आरबीआई पीसीए ले सकता है, जिसमें कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होना चाहिए, मतलब कुछ पैसा आपको जमा ही करना पड़ेगा, वो सब लोन में नहीं देते। नॉन परफॉर्मिंग एसेट पे ध्यान देना पड़ेगा कि आप सोच समझ के लोन दीजिए, उसको लोन मत दीजिए जो वापस नहीं कर पाएगा। रिटर्न ऑन एसेट, ठीक है, ये सब चीज़ें पे पीसीए जो बना सकता है आरबीआई, ठीक है। बट यहाँ पर देखो, the PCA framework is applicable only to commercial bank and is not extended to cooperative bank and non banking financial company. सोचो कितना बड़ी बात यहाँ पर कह दी है हमने PRELIMS के लिए। अब जो ये चीज़ें मैं डिटेल में बता रहा हूँ, क्यों मैं इस पर इन्वेस्ट कर रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी जो हमारे वैसे लिमिटेड यूज़र बेस है उनको पता है कि हम क्या पढ़ा रहे हैं, पूरा ट्रस्ट है उनको, पर उनको पता है कि UPSC PRELIMS की डिमांड क्या है। आप कोई भी हिंदू न्यूज़पेपर देखो, आपको उतना अच्छे से एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा, आप सबको पता है खुद, ठीक है। पीसीए फ्रेमवर्क एप्लीकेबल सिर्फ कॉमर्शियल बैंक ही है, मतलब आरबीआई कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाता है, जैसे ये capital adequacy ratio, NPA, ROA, तो ये सिर्फ एप्लीकेबल है कॉमर्शियल बैंक में। मतलब पीसीए क्या होता है, कुछ नहीं, आरबीआई मतलब होता ना एक, जैसे आपका बड़ा भाई है, एक छोटा भाई होता है, एक बड़ा भाई, बड़ा भाई हमेशा छोटे भाई में धौंस दिखाता है, तो वही आरबीआई धौंस दिखाएगा कॉमर्शियल बैंक में, बट कोऑपरेटिव और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज में नहीं दिखाएगा। तो इतना जब जान लिया तो इतने से PRELIMS का एक टॉपिक हमारा पूरी अच्छे से क्लियर हो गया है, ठीक है। चलो एक अर्बन कोऑपरेटिव बैंक और कॉमर्शियल बैंक में अब हल्का सा और थोड़ा सा डिफरेंस देख लेते हैं, क्योंकि अभी न्यूज़पेपर में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को थोड़ा सा डिटेल में जाना था, इसलिए हमने सोचा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक और कॉमर्शियल बैंक में हल्का सा आपको डिफरेंस बता देते हैं।
Regulation, unlike commercial bank, urban commercial bank are only partly regulated by the RBI. Urban cooperative bank पूरी तरह नहीं रेगुलेट की जाती हैं आरबीआई की तरह, कुछ हिस्सा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक का आरबीआई रेगुलेट करता है। Their banking operation are regulated by the RBI, which laid down their capital adequacy, risk control and lending norms. However, their management and resolution in case of distress is regulated by registrar or cooperative society either under the state or central government. देखो, जो अगर मैनेजमेंट ख़राब हुआ तो कोऑपरेटिव सोसाइटी या स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट उसको मैनेज करेंगी। बट अगर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, जैसे अभी बोल रहे थे ना, बहुत ज़्यादा लोगों के पैसे रुके हुए हैं बैंक में, तो ये लेंडिंग नॉर्म्स हैं, कितना आपको लोन में पैसा देना है वो सब आरबीआई देखेगी, ठीक है। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक रूल की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। Borrower can be shareholder in general uh, for a commercial bank. There is a clear distinction between its shareholder and borrower. Whereas the urban cooperative bank borrower can be even double as double up as a shareholder. Simple सी बात है, borrowers क्या होते हैं कॉमर्शियल uh, बैंक में तो मैं पीएनबी से एसबीआई से ले सकता हूँ, बट अगर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक से मुझे से लेना है तो मुझे इसका मेंबर बनना पड़ेगा, तभी मैं इसको ले पाऊँगा, राइट। अब देखो बहुत सारी चीज़ें हैं कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक में कब रेस्ट्रिक्शन लग सकते हैं। आई थिंक अब आपको क्लियर हो गया होगा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक और कॉमर्शियल बैंक, मैंने पूरा डिटेल में समझा चुका हूँ, राइट। अब देखो क्या है, तो सबसे पहला पैरामीटर है when net non performing asset exceed six percent of net advances. Non performing asset क्या होता है, कुछ लोग पैसे लेके गए बैंक से और वापस नहीं किया तो वो जो एसेट होगा बैंक का तो वो तो एनपीए ही बन जाएगा। बहुत सिंपल सी बात है। When losses are incurred for two consecutive financial year और losses have accumulated on the balance sheet. अब लॉस ही लॉस देखने को मिल रहे हैं हर फाइनेंशियल ईयर में, तो फिर रेस्ट्रिक्शन आ जाती है। Capital adequacy ratio falls below nine percent. Capital adequacy ratio और कुछ नहीं बल्कि क्या होता है कि बैंक के पास कितना रुपया बचा है। बहुत सिंपल सी बात है यार, अगर सब चीज़ें वो लोन में ही चढ़ा देंगे उनके पास बैंक के पास कुछ बचेगा नहीं। अब आप कहोगे सर बैंक के पास बचना क्यों है, क्यों रखना होता है बैंक को? बहुत सिंपल है यार, अगला बंदा आपने ही बैंक में डिपॉजिट किए हैं तो ऐसा नहीं कि आपके पैसे को वो सब लोन में चढ़ा दें, तो नाइन परसेंट से नीचे नहीं होना चाहिए, बैंक के पास फंड बचना चाहिए। सपोज कैसा कभी क्राइसिस आ गया, अगर मैं लेन देन वाला हूँ, मेरे पास बैंक में डिपॉजिट है, तो मैं तो बैंक के पास जाऊँगा ना, मेरे पैसे दो वापस करके, है ना। तो यही होती है कैपिटल कैपिटल एडुकेसी रेशियो, यही होता है। सही आ गया इकोनॉमी में कि बैंक। अब देखो एक हम नोट्स पढ़ रहे हैं बट इसमें समझ में बहुत सारी चीज़ें आ रही है। एनपीए जान लिया, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जान लिया, तो यही खास बात होती है कि पर्टिकुलर एक आप न्यूज़ पढ़ो उसके साथ साथ सौ टॉपिक के बारे में जानकारी ले लो। तो आज जिन लोगों की इकोनॉमी ख़राब थी आज उनको भी समझ में आ रहा होगा कैपिटल एडुकेसी रेशियो क्या होता है, कि बैंक को कुछ पैसा जो मेंटेन करा रहना होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे ये तो हमने पूरा डिस्कस कर लिया। पॉसिबल रेस्ट्रिक्शन एक्शन जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लेता है वो यही है, एनपीए वगैरह ये। बट हाल ही में क्या हुआ, शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक, मतलब ये एक कोऑपरेटिव बैंक था, इसको स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट कर दिया। आप कहोगे अरे ऐसा क्यों भाई? देखो, Shivalik Mercantile Cooperative Bank Limited had become the first urban cooperative bank to granted in principle permission by RBI to convert into small finance bank. अब सबसे पहला शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक पहला, पहला अर्बन कोऑपरेटिव बैंक था जिसको आरबीआई ने परमिशन दी कि तुम कन्वर्ट हो जाओ स्मॉल फाइनेंस बैंक में। The move comes after the RBI had announced a scheme on voluntary transition of urban cooperative bank into small financial bank in 2018। अब ये अठारहवां, ये सेकंड पॉइंट देखो UPSC PRELIMS का। अब डायरेक्टली ये क्वेश्चन आता है ईयर वाइज कि कौन सा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कब अनाउंस किया था कि जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक होंगे वॉलंटरली, मतलब खुद से अगर वो चाहें तो स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो उस पर उनको और अच्छा क्या बनता है, प्रॉफिट हो जाता है। प्रॉफिट मतलब उनके शेयर होल्डर को, मेंबर को प्रॉफिट हो जाता है। तो 2018 में आई थी ये, UPSC PRELIMS का दूसरा पॉइंट है। अब स्मॉल फाइनेंस बैंक क्या होते हैं? Small finance bank are specific segment of banking created by RBI. RBI ने बनाया है और ये अलग तरह की बैंकिंग क्रिएट करता है under the guidance of government of India with an objective of furthering financial inclusion. अब स्मॉल फाइनेंस बैंक का भी मेन एम यही रहता है कि जो अनसर्व्ड एरिया है ना, जहाँ पर बैंक नहीं है, मतलब जहाँ पर बैंक की छोटी सी भी ब्रांच नहीं है, लोगों को पचास पचास किलोमीटर दूर आना पड़ता है एक बैंक का खाता खुलवाना, तो उस लिए काम करता है हमारा स्मॉल फाइनेंस बैंक। मतलब अनसर्व्ड एरिया में undeserved section including the small business unit, small marginal farmer, micro small industry और entities, इनको भी लोन देने में सक्षम रहता है। Like other commercial bank, these banks can undertake all the basic activities including lending and taking deposit. Small finance bank की भी कॉमर्शियल बैंक की तरह छोटे एरिया में पैसे ले सकते हैं, पैसे को लोन पे दे सकते हैं। The RBI issued the guidelines of small finance bank in November 2014। देखो सब UPSC PRELIMS का फैक्ट कंप्लीट। आई थिंक जब मैंने इसमें 17 मिनट, देखिए पहले तो 18 मिनट में हमारा पूरा न्यूज़पेपर खत्म हो जाता था, आज हमारा 18 मिनट पूरे इसी में लग गए। क्यों? क्योंकि ये टॉपिक की डिमांड थी, नहीं तो मैं 22 मिनट का भी लेक्चर बनाता हूँ, तो मेरा ऐसा कुछ नहीं है, टॉपिक की डिमांड के बेसिस पे लेक्चर बनेगा। तो सभी पूरा हमने डिस्कस कर लिया, आज आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। 2018 में किसी भी, अ, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को वॉलंटरीली स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट होने की, अ, <clears throat> जो है परमिशन दे दी गई थी। तो सबसे पहला जो बैंक था वो था कौन सा? Shivalik Mercantile कोऑपरेटिव बैंक, पहला अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जिसने अपने को स्मॉल फाइनेंशियल बैंक में कन्वर्ट किया। अब इसका भी काम पूरा छोटे एरिया में, जहाँ पर बैंक ब्रांचेज नहीं होती वहाँ पर ये खुलते हैं, लेंडिंग डिपॉजिट ये सब काम कर सकते हैं। आई थिंक अब आपको मज़ा आया होगा इस पूरी न्यूज़ को सुनने में, समझने में। नाउ बात करते हैं सेकंड न्यूज़ की। PM to open Kashi Vishwanath corridor आज खोलने वाले हैं। 400 मीटर लंबा Kashi Vishwanath corridor, Varanasi connecting the ancient temple dedicated to Lord Shiva to the bank of Ganga would be inaugurated by PM Modi on Monday. यानी कि आज को 400 मीटर का लंबा कॉरिडोर है और ये कॉरिडोर सभी एंशिएंट मंदिर को कनेक्ट करता है ताकि लोग जाएं, विजिट करें। फाउंडेशन स्टोन जो कि हालांकि मार्च 8 2019 में डाल दिया गया था, बट 2022 उत्तर प्रदेश के इलेक्शन तक ये कंप्लीट हो जाएगा। अराउंड 500 रिलीजियस लीडर्स, फैमिलीज, अब यहाँ नेगेटिव चीज़ भी है, Uh, families whose houses around 300 in total were demolished to make way for the corridor had been invited for the event, he said. जिनके डिमोलिश हुए हैं उनको भी इवेंट के लिए इनॉग्रेट किया गया, हालांकि उनको रिहेबिलेशन और कंपनसेशन दे दिया गया है और कुछ लोगों के लिए बचा भी है, ठीक है, सभी लोगों को नहीं मिला है। बात करते हैं काशी विश्वनाथ की। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर टॉपिक है Indian culture, will cover the silent aspect of art forms, literature, architecture from the ancient to modern times. What to study, क्या हमें पढ़ना है for prelims and mains. Uh, location of Kashi Vishwanath, the proposed corridor and its significance. Context की अगर मैं बात करूं, पीएम मोदी ने फाउंडेशन स्टोन डाला काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का। Key fact, the project envision a massive makeover of the holy shrine and its surrounding areas. आप सबको मैंने ऑलरेडी बता दिया है। The massive makeover is the first after the 1780 AD when the Maratha queen Ahilyabai Holkar of Indore renovated the temple and area surrounding it. Ahilyabai Holkar के नाम से, अ, जो मध्य प्रदेश में एक एयरपोर्ट भी है, आप सबको पता होगा। तो 1780 एडी में मराठा जो क्वीन थी उन्होंने इन सबको रिनोवेट करवाया था, इन सब मंदिरों को। और अभी क्या हो रहा है, जैसे बहुत सारे मंदिर हैं, the proposed 50 feet corridor will directly connect Ganga का मणिकर्णिका का टच करेगा, ललिता घाट को करेगा, द काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग टेम्पल को ये कनेक्ट करेंगे। बैकग्राउंड क्या है, Kashinath Vishwanath temple is one of the most famous Hindu temple. Lord Shiva को ये डेडिकेटेड है। It is located in the Varanasi, Uttar Pradesh, India. The temple stand on western bank of holy river Ganga. आप गंगा के वेस्ट में देखेंगे तो काशी विश्वनाथ टेम्पल मिल जाएगा। It is one of the 12 Jyotirlinga, the holiest Shiva temple. एक बार ज्योतिर्लिंग है पूरे भारत उसमें, और उसमें से एक ये माना जाता है, राइट। नाउ बात करते हैं office vacancies rising in Bengaluru show data, the latest data from the property consultant Anarock. अभी मैं खुद कहूँगा कि यार मेरे फ्रेंड्स लोग अगर आए हुए हैं, कोई दिल्ली में जॉब करता था, कोई बेंगलुरु में जॉब करता था, पेंडेमिक आया, अब वो यहीं हैं। वो हमसे पूछते हैं कि सर किस में इन्वेस्ट करें अब, अगर हमें चंपावत में ही बिजनेस करना है तो किस में इन्वेस्ट करें। तो कहने का मतलब वो जॉब जो पहले करते थे उनकी वैकेंसी तो खाली हो गई ना, वैक्यूम क्रिएट हो गया। तो यहाँ पर यही बात आती है, वहाँ पर यही बात आती है कि बेंगलुरु में एक अभी डेटा निकाला गया और बोला गया कि बहुत सारी अभी धीरे धीरे जब लॉकडाउन हट रहा है, बहुत सारी कंपनीज खुल रही हैं बेंगलुरु में, तो वहाँ पर वैकेंसीज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। एटलीस्ट 4.2% वैकेंसीज़ बेंगलुरु, 3.9 वैकेंसी हैदराबाद, 2.78 वैकेंसी चेन्नई में देखने को मिल रही है फाइनेंशियल ईयर। तो कहीं ना कहीं अब डिमांड बढ़ाने की ज़रूरत है और कहीं ना कहीं अब इन कंपनीज़ को अट्रैक्ट करना चाहिए जो लोग घर आ चुके हैं, जो स्किल्ड लोग हैं जो घर आ चुके हैं, उनको कहीं ना कहीं उनके लिए एडवर्टाइजमेंट लाना चाहिए कि आप लोगों को इतना एकोमोडेशन मिलेगा, इतना सैलरी, ताकि ये बिजनेस कल्चर बहुत अच्छा बनाए। सिलिकॉन वैली आपने देखी होगी यूएसए में, बहुत बड़ी बड़ी जो जायंट कंपनीज हैं सिलिकॉन वैली में, तो बेंगलुरु भी एक सिलिकॉन वैली की तरह माना जाता है जहाँ पर बड़ी बड़ी जायंट कंपनीज देखने को मिलती हैं। तो कहीं ना कहीं अब यार मेरा सजेशन तो यही रहेगा कंपनी से, कंपनी को अपना प्रॉफिट करना, अपने स्किल लेबर चाहिए, वैक्यूम क्रिएट नहीं करना। तो आप क्या करो, आप एडवर्टाइज दो कि हम आपको इतना एकोमोडेशन देंगे, प्रीवियस जो छोड़ के गए उनको कॉल करो, ठीक है। अगर जो लोग काम करते हैं कंपनी में, आप अपनी कंपनी को ये सजेशन दे सकते हो, क्योंकि कंपनी बहुत, देखिए कॉल भी करती है कंपनी, ऐसा नहीं है कि, पर कंपनी मानती नहीं है कि हाँ इतना, आप सबने पता होगा, सब लोगों ने जॉब भी की होगी, हाँ आपको तो एकोमोडेशन नहीं मिल पाएगा, सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड सैलरी है आपकी, सिर्फ फोर्टी टू थाउजेंड सैलरी हम देंगे, ठीक है। कोई कह रहा है थर्टी थ्री थाउजेंड सैलरी देंगे, एकोमोडेशन नहीं हो पाएगा। तो ऐसा नहीं करना, क्योंकि वैकेंसी अगर क्रिएट हुई है, अभी नीड किन की है, इनकी है, ठीक है। अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल्स की। एडिटोरियल हालांकि उतना ज़्यादा हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, अगर होता तो हम कराते। देखिए पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता, कुछ नहीं। ये जो एडिटोरियल है वो जो बिडेन से रिलेटेड है। मतलब जब कैंपेनिंग चल रही थी जो बिडेन की, तब तो बड़े-बड़े वादे कर रहे थे कि डेमोक्रेसी को ऐसा कर देंगे, ऐसा कर देंगे। तो यहाँ पर जो सबमिट हुई, summit of democracy, summit for democracy, तो उन्होंने पूरा मेन फोकस यहाँ पर यही किया कि जितने भी ऑल ओवर वर्ल्ड में देश है जो अथॉरिटी दिखाते हैं, ड्रैकोनियन बिहेवियर दिखाते हैं, डेमोक्रेसी को उतना नहीं मानते, तो उनके लिए अवेयरनेस फैलाई जाने की ज़रूरत है। दूसरा यहाँ पर in South Asia inclusion of Pakistan along with India, Nepal, but the exclusion of Bangladesh, Bhutan and Sri Lanka raises serious doubt on the criteria applied. अब देखिए क्या होता है, बहुत सिंपल है। अब म्यांमार की अगर जब भी मैं बात करूं, म्यांमार की, क्या वहाँ डेमोक्रेसी अभी इस्टेब्लिश है? तो आपका आंसर होगा नो सर। फैब से आप कहोगे मिलिट्री कूप चल रहा है। तो ऐसी ही डेमोक्रेसी को फिर से रिवाइव करने की बात की जा रही है। कहाँ पर? अफगानिस्तान, म्यांमार, इन सब में, जहाँ पर ऑटोक्रेटिक रेजिम चल रहा है, that the rule by the power of the gun cast doubt on the efficacy of the international system in enforcing democracy through external intervention. ठीक है। नाउ सेकेंड है विकीलीक्स। आप सबको पता है विकीलीक्स क्या है, बहुत सिंपल सी बात है यार। एक जर्नलिस्ट है, उसको अरेस्ट कर लिया गया है। उसने देखिए जो भी सरकारें ऑफिशियल क्राइम करती हैं ना, कवर अप्स करती हैं, उनको एक्सपोज कर दिया था। तो अब लंदन की जेल से उसको यू यूएस भेजा जा रहा है। Any responsible democratic government should have taken action against those who committed those crimes. But यहाँ पर अभी बात की जा रही है पूरे EDITORIAL में, हालांकि आपको उतना जानने की ज़रूरत नहीं है। अभी पूरा यहाँ पर यही है कि आ, लंदन की कोर्ट में है वो क्या फाउंडर, विकीलीक्स का फाउंडर कौन है, जूलियन एसेंज, आप इसको चेक करना। और अभी उसको यूएस भेजने की बात की जा रही है, बट मेंटल हेल्थ की वजह से उसको नहीं भेजा जाएगा। तो यहाँ पर पूरी बात यही है कि यार फ्रीडम ऑफ प्रेस कहीं पर दिख रहा है क्या? नहीं। अगर कोई लीक कर रहा है और सही डेटा है, कौन सा मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई, नहीं फैलाई ना, तो ये डेटा की अगर मैं बात करूँ तो मिस इन्फॉर्मेशन नहीं फैलाई, फिर भी उनको अरेस्ट किया गया है, राइट। फिर ये कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड चल रहा है। मैं कहूँगा यार अभी हमारी polity की जो क्लासेस चल रही हैं वो पूरे इस चीज़ को कवर करती है, स्टैटिक पार्ट है। और यहाँ पर से पढ़ो भी मत, ठीक है। इससे बड़े एक लक्ष्मीकांत का बुक का एक चैप्टर निकाल लो, EDITORIAL छापना है तो छाप दो वाली बात है, पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, बट वही है लक्ष्मीकांत का बुक, इससे बढ़िया दो चैप्टर रिवाइज कर लो इस EDITORIAL को पढ़ने से पहले। पोस्ट पेंडेमिक वर्ल्ड में क्या करना है, इंडिया क्या क्या क्रूशियल रोल रहेगा, वहीं पर बातें की गई हैं कि भारत को अब इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है, वैक्सीन पे भी काम करना चाहिए, आ, तीसरा हेल्थ के सेक्टर पे काम करना चाहिए। वही चीज़ें घिसी पिटी यहाँ पर बोली गई है पोस्ट पेंडेमिक जो चलता हुआ आया हुआ है। क्लाइमेट चेंज रैंडम से फैक्ट दिए गए हैं, कोई क्लाइमेट कह रहा है, कोई कॉम्पिटिटिवनेस कह रहा है, टेक्नोलॉजी कह रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कह रहा है, क्रिप्टो करेंसी कह रहा है। तो रैंडम ये बातें तो आप सबको पता है ऑलरेडी। नाउ बात करते हैं, Supreme Court has taken note of section 124 A misuse, Union Law Minister Kiren Rijiju, उन्होंने पार्लियामेंट को रिप्लाई किया कि that there is no proposal to scrap sedition charge from the Indian Penal Code. और एन वी रमन्ना जी ने तो ये भी बोल दिया कि यार चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कि यार ये जो सेडिशन लॉ है ये तो हमारे महात्मा गांधी जी और बाल गंगाधर तिलक को जेल में डालने के लिए बनाया गया था, अब तो इसका मिसयूज़ किया जा रहा है। तो अब हम सेक्शन 124 ए की कुछ history जान लेते हैं जो आपको अच्छी लगेगी। Sedition law, general studies paper 2, issue arising out of design, implementation of policies. और न्यूज़ में क्यों रहा, the recently the Supreme Court protected a political leader and six senior journalist from arrest in multiple sedition FIR. Historical background की अगर मैं बात करूं, sedition law were enacted in seventeen century England when law maker believe that only good opinion of government should survive. देखिए सेवनटीन सेंचुरी जब भारत पे ईस्ट इंडिया का कब्जा था, तब वो चाहते थे कि सरकार के आप खिलाफ कुछ भी एडिशनल ना बोलो, आप अपने काम से मतलब रखो। बट अगर भारत देश आज़ाद हो चुका है तो ये सेडिशन लॉ की क्या ज़रूरत है। वो तो ईस्ट इंडिया कंपनी थी कि अपने अगेंस्ट कुछ नहीं सुनना चाहती थी, तब ये ड्राफ्ट किया था 1837 में by Thomas Macaulay, the British historian और पॉलिटिशियन ने।
और बाद में इसको 1860 के इंडियन पीनल कोड में भी डाल दिया गया। Section 124 A was inserted in 1870 by amendment introduced by Sir James Stephen. It was one of the many draconian law enacted to stifle any voices of dissent at that time. तो सर जेम्स स्टीफन, जब लॉज का मेंबर आता है ना, जेम्स स्टीफन का नाम आता है क्योंकि इन्होंने इंसर्ट किया था सिडिशन, देशद्रोह के charge. Sedition, it defines sedition as an offence committed when any person by word, या तो बोल रहा है, इधर स्पोकन और रिटन, या तो लिखा है या बोल रहा है, और बाय साइन, या तो साइन से, और बाय विजिबल रिप्रेजेंटेशन और otherwise bring to attempt bring into hatred और कंटेम्प्ट। ठीक है। Disaffection includes disloyalty and all feeling of enmity. तो यही होता है अपना सिडिशन। तो इसके बेसिस पर आ, उसको अरेस्ट किया जाता है। सिडिशन का चार्ज एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है, पनिशमेंट दी जाती है तीन साल तक या पूरे वर्षों तक। A person charged under this law is barred from the government job. They have to live without their passport and must produce themselves in the court at all times and and when required, right. कभी भी कोर्ट में बुलाया जा सकता है। रशियन डिप्लोमेट ने क्या बढ़िया बात कही कि एस फोर हंड्रेड जो एक सिंबल है इंडिया की सॉवरेनिटी का, मतलब देखो S four hundred India Russia से खरीद रही है, अगर रशिया से खरीदेगी तो यूएसए में भी काटसा लगा सकती है, बट बहुत पॉसिबल है नहीं लगाएगी। और रशियन के डिप्लोमेट ने बहुत अच्छी बात की कि एस फोर हंड्रेड मिसाइल अगर भारत रशिया से खरीद रहा है इतना सैंक्शन होने के बाद भी, तो ये इंडिया की सॉवरेनिटी को ही झलकता है या दर्शाता है। ठीक है। <clears throat> Tigray rebel retake Lalibela in Ethiopia. Tigray rebel Sunday को उन्होंने रिकैप्चर किया नॉर्थ इथोपियन, ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का एक देश है। ठीक है। Lalibela UNESCO world heritage site है लालीबेला, और इसको टिग्रे रेबल ने कैप्चर कर लिया है। और टिग्रे टिग्रे ये हैं कौन? About Tigray crisis. Tigray war is ongoing armed conflict that began in November 2020 in Tigray region of Ethiopia. The war has spawned massacre, बहुत सारे gang rapes and widespread expulsion of people from their homes. Tigray की बात करूं, टिग्रे एक इथोपिया का नॉर्दर्न मोस्ट रीजन है, bordering Eritrea. It is the home to most of country, estimated seven million ethnic Tigrayans हैं। एथनिक ग्रुप है ये, इथोपिया की छः परसेंट बनाता है। बट अभी क्या हुआ, आ, सरकार इस नॉर्दर्न पार्ट में उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देती है क्योंकि ये एक एथनिक ग्रुप है। फेमाइन कंडीशन बहुत बड़ी है। आईपीसी एनालिसिस कहती है कि तीन लाख साढ़े तीन लाख लोग टिग्रे, छः million people are experiencing famine, और इसी के चलते हुए यहाँ पर वॉर चल रहा है। मैं कहूँगा इसको सिविल वॉर का नाम दे दूंगा क्योंकि उसी देश के अंदरूनी पार्ट में, जैसे अगर मैं कहता, अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होगा, बट बहुत रैंडम केस बता रहा हूँ, बहुत एक्सेप्शनल केस कि जैसे भारत और तमिलनाडु की डिस आर्मी, इंडियन आर्मी और तमिलनाडु पूरे स्टेट के बीच में हो गया, एथनिक ग्रुप रहता है, तो यही हो गया पूरा सिविल वॉर की तरह। यहाँ पर सिर्फ वर्ल्ड लेवल पेज पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर सिर्फ देखो जी एस सेवन ने पहले रशिया को वॉर्न किया है कि आप यूक्रेन में जो अटैक कर रहे हैं उसको आप रोकिए, पहला ये है। और दूसरा देखो यहाँ पर एक थर्टीन्थ अमेंडमेंट है, ये क्या है यार, देखो श्रीलंका दिख रहा है, श्रीलंका दिख रहा है, ये क्या है, और तमिल polity भी इंक्लूड है। तो थर्टीन्थ अमेंडमेंट एक्ट बहुत हद तक श्रीलंका का, इंडिया और श्रीलंका के रिलेशन में थर्टीन्थ अमेंडमेंट है, आपको जानना पड़ेगा। फिर मनी वाइज है, फिर कुछ नहीं है, फिर स्पोर्ट्स की न्यूज़ है। तो आज का ये लास्ट टॉपिक जान लो UPSC PRELIMS के लिए, और बहुत मज़ा आने वाला है थर्टीन्थ अमेंडमेंट एक्ट को जानने में। तो भारत और श्रीलंका की बात होती है UPSC general studies paper two international relation. अब क्या है, थर्टीन्थ अमेंडमेंट पास हुआ था 1987 में, which mandates a measure of power devolution to the provincial council establishing to govern the island nine provinces. मतलब जो श्रीलंका है ना, उसमें उसको नाइन प्रोविंस में तोड़ने की बात की गई है और सब लोगों को ऑटोनॉमी दी जाएगी, ऐसा बात क्या है। अब ऐसा क्यों होता है, देखो बहुत सिंपल सी बात है यार, मैं कहूँगा आज़ादी से पहले जो तमिलनाडु के तमिल्स हैं उनको ईस्ट इंडिया कंपनी, मतलब जो अंग्रेज है वो लेके आई श्रीलंका में और नॉर्दर्न एरिया में उनको बसा दिया अपने फ़ायदे के लिए, उनको पढ़ाया लिखाया, S D M D M की पोस्ट में यही हो गया। फिर श्रीलंका में बुद्ध कम्युनिस्टी आ गई, उन्होंने इस पर अत्याचार, तमिल्स पर अत्याचार करना शुरू किया। तो अभी यही लोग ऑटोनॉमी की डिमांड कर रहे हैं और इस पर ही संविधान में एक बड़ा सुधार की ज़रूरत चाहिए। तो सबसे पहले थर्टीन अमेंडमेंट समझ में आया, उन्नीस सौ सतासी की बात है, पावर डिवोल्यूशन की बात की गई है। It is an outcome of Indo Lanka accord of July 1987। जब प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी और प्रेसिडेंट जे आर जयवर्धने इन्होंने साइन किया, उसके बाद थर्टीन्थ अमेंडमेंट लाने की बात की गई। In attempt to, to resolve Sri Lanka ethnic conflict that had aggravated in full-fledged civil war between armed forces and liberation LTTE group. अब जो ये तमिल्स हैं ना, ये देखो जो मैंने कहा आज़ादी से पहले जिन तमिल्स को अंग्रेज़ों ने श्रीलंका के नॉर्दर्न एरिया में बसाया था, अब वही लोगों ने हथियार पकड़ लिए हैं अपने, अपने तमिल्स की जो यूनिक कल्चर है उनको प्रिजर्व करने के लिए, तो उन्हीं को लिट्टे ग्रुप कहते हैं। लिट्टे ग्रुप और कुछ नहीं है बल्कि यही है। तो थर्टीन्थ अमेंडमेंट में वही है कि उनको ऑटोनॉमी दे देनी चाहिए। The thirteenth amendment which led to creation of provincial council, जैसा मैंने अभी बोला, assured power sharing agreement to enable all nine province in the country, जिसमें सिन्हला मेजोरिटी एरिया आती है, Sinhala community, Buddhist community. Subject such as education. अब देखो हुआ क्या, ठीक है, जैसे मैंने बोला ना, आज़ादी से पहले अंग्रेज तमिल्स को लाए थे, नॉर्दर्न श्रीलंका में बसा दिया। अब मैंने कहा उनकी शिक्षा दीक्षा सब में काम किया, बड़ी बड़ी पोस्ट में वही है। अब मेजोरिटी कम्युनिटी सिन्हला कम्युनिटी है, अब वो नहीं चाहेगी यार माइनॉरिटी हर एक पोस्ट में, तो उन्होंने उनको मारना शुरू कर दिया, हर पोस्ट से निकालना शुरू कर दिया। तो अब क्या है, थर्टीन्थ अमेंडमेंट में उनके ही शिक्षा, स्वास्थ्य, एग्रीकल्चर, हाउसिंग, लैंड पॉलिसी, इन पर काम किया जा रहा है। चैलेंज क्या है, the thirteenth amendment carries considerable baggage from the country civil war years.
It was opposed by vociferously by both Sinhala Nationalist Party and LTTE. The former thought it it too much power to share while the Tigers deemed it too little. तो यहाँ पर ये बोलते हैं, इसमें भी चैलेंज बना है। अब जब ये ऑटोनॉमी दे, देने की बात कर रहे हैं, लिट्टे ग्रुप कहता है ये तो बहुत ही कम ऑटोनॉमी है, ये क्या दे रहे हो, छिच्छी कह दे रहे हैं ये कि हमें ज़्यादा दो। और वहीं सिन्हला कह रहे हैं जो मेजोरिटी में है श्रीलंका की, वो कह रहे हैं अरे इतनी ज़्यादा दे दी, इसको कम करो। Why is thirteenth amendment significant, क्यों ये इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है? Till date the thirteenth amendment represent the only constitutional provision on the settlement of the long pending Tamil question. In addition to assuring measure of devolution, neither President Gotabaya Rajapaksa nor Prime Minister Mahinda Rajapaksa has commented on amendment so far. तो कहीं ना कहीं हमारे तमिल <clears throat> जो लोगों के बेसिस पर जो आर्गूमेंट चल रहा है उस वो सॉल्व हो जाएगा। तो आई थिंक मैं आपको डिटेल में कंप्लीट करवा चुका हूँ। एट द एंड मैं यही बोलना चाहूँगा, अगर आप भी प्राइवेट करंट नोट्स से जुड़ना चाहते हैं, बहुत अफोर्डेबल प्राइसेज है, फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ के आप पिज़्ज़ा खा लेते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, बट आपको स्पेंड करना है अपनी एजुकेशन में, आपकी हेल्थ में। जिम जाओ, आ, कोई पर्टिकुलर आपको अपने पे काम करना है, तो अफोर्डेबल प्राइसेस में 7505134891 इस नंबर पर आप क्या कर सकते हैं, screenshot भेजेंगे पेमेंट की, कोई इशू नहीं है, आप किसी भी दूसरे नंबर से भेज सकते हैं और इसी नंबर पर व्हाट्सएप हमें करना है, हम आपको विद इन टेन मिनट आपको ऐड कर लेंगे। गारंटेड 60 बैच भी है और ये भी है गारंटेड 60 बैच का हम डिस्काउंटेड लिंक भी आपको दे देंगे। आपको क्या करना है, व्हाट्सएप में सिर्फ मैसेज करना है और अपनी क्वेरी पूछनी है। Thank you, have a nice day.